सूर्य भगवान की जय, गंगा मैया की जय। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन है। आज हम एक बहुत ही पुण्यदायी माह के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। ये स्नान, दान, तप और पूजा आराधना का माह है। इस माह का नाम है माघ माह। हिंदी पंचांग के अनुसार साल के बारह महीने होते हैं। साल का आरंभ चैत्र मास से होता है। नए साल यानी साल 2023 के जनवरी महीने में माघ का महीना आरंभ हो जाएगा। हिंदू धर्म में वैसे तो सभी महीनों का विशेष महत्व है, लेकिन माघ महीने को स्नान दान और तप के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इस माह में सूर्यदेव, माँ गंगा और श्री हरि विष्णु जी की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस महीने में पवित्र नदियों में स्नान करने से पुण्य की भी प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं इस साल माघ मास कब प्रारंभ होगा और इससे जुड़े नियम क्या हैं, जिसका पालन करने से आप सबको बहुत अधिक लाभ मिल सकता है। माघ मास की तिथि पंचांग के अनुसार माघ मास 7 जनवरी 2023 शनिवार से प्रारंभ होगा और इसका समापन 5 फरवरी को होगा। इस मास में संकष्टी चतुर्थी व्रत, कालाष्टमी, मकर संक्रांति, स्वामी विवेकानंद जयंती, वसंत पंचमी, प्रदोष व्रत इत्यादि महत्वपूर्ण पर्व और व्रत रखे जाएंगे। दोस्तों, हिंदू धर्म में माघ मास का बहुत ही विशेष महत्व है। आइए जानते हैं कि ये विशेष महत्व क्यों और कैसे है। माघ मास का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। माघ के महीने को लेकर एक पौराणिक कथा भी जुड़ी है। कथा के अनुसार माघ मास में गौतम ऋषि ने इंद्रदेव को श्राप दिया था। क्षमा याचना करने के बाद उन्हें ऋषि गौतम ने माघ मास में गंगा स्नान कर प्रायश्चित करने को कहा था। तब इंद्रदेव माघ मास में गंगा स्नान करके आए थे, जिसके फलस्वरूप इंद्रदेव को श्राप से मुक्ति मिली थी। इसीलिए इस महीने में माघी पूर्णिमा व माघी अमावस्या के दिन स्नान पवित्र माना जाता है। फलदायी मनोवांछित परिणाम प्राप्त होंगे। माघ के महीने में पवित्र नदियों में स्नान करना चाहिए। यदि संभव ना हो तो घर में ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करना चाहिए। माघ महीने में रोज गीता का पाठ करने से मन और चित्त दोनों शांत रहते हैं। साथ ही भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलता है और घर में और जीवन में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। माघ महीने में रोजाना भगवान विष्णु जी की पूजा में तिल अर्पित करने से व्यक्ति के सारे पाप तिल तिल करके नष्ट हो जाते हैं। इस महीने में रोज तिल खाने और जल में तिल मिलाकर स्नान करने से भी बहुत पुण्य मिलता है।
माघ मास में रोज सुबह और शाम तुलसी जी की पूजा अवश्य करें। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, घर की आर्थिक स्थिति मजबूत होती है और घर में आपसी परस्पर प्रेम बना रहता है। माघ मास में दान पुण्य करने का विशेष महत्व है। विशेषतः इस महीने में गर्म कपड़ों का दान करना चाहिए। तिल का दान तो बहुत ही लाभप्रद होता है। धार्मिक दृष्टिकोण से हिंदू धर्म में माघ महीने को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस महीने में भगवान सूर्य, श्रीहरि और माँ गंगा की उपासना का विधान है। भक्तगण, अब आइए जानते हैं कि माघ महीने में कौन-कौन सी बातों का विशेष ध्यान रखना होता है और ऐसी कौन सी वो भूल है और ऐसी कौन सी वो चीज़ें हैं जिन्हें माघ के महीने में नहीं करना चाहिए। माघ के महीने में कभी भी नॉनवेज, मांस इत्यादि नहीं खाना चाहिए। मदिरा जैसे तामसिक चीज़ों का सेवन भी नहीं करना चाहिए। इस महीने में मूली का सेवन करना भी वर्जित बताया गया है। धर्मशास्त्रों के अनुसार माघ के महीने में मूली का सेवन करना मदिरा का सेवन करने जैसा माना गया है, इसलिए इन चीज़ों से बचना चाहिए। इसके साथ साथ भूल कर भी ईर्ष्या भाव किसी के प्रति नहीं रखनी चाहिए। आपसी संबंध मजबूत बनाने के लिए झूठ, कपट, छल इत्यादि का भी जीवन में प्रयोग नहीं करना चाहिए। और हाँ, सबसे जो विशेष बात है कि माघ के महीने में कम से कम सुबह प्रतिदिन नहाकर पूजा अर्चना करने के बाद ही भोजन ग्रहण करना चाहिए। तो भक्तगण, ये थी माह मास से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी और उसकी पौराणिक कथा। आपको कैसी लगी कृपया कमेंट बॉक्स में अपनी राय जाहिर करें। और अगर आपको हमारी आज की ये पेशकश पसंद आई हो तो कृपया इसे लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को भी कृपया सब्सक्राइब कर दें। जल्द ही हम एक और नई व्रत कथा के साथ आपके समक्ष फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार। जय सूर्यदेव भगवान की जय, गंगा मैया की, विष्णु भगवान जी की जय। धन्यवाद।